दोस्तों आज की इस वीडियो में हम मैथमेटिक्स का एक इंटरेस्टिंग और कॉम्प्लिकेटेड सवाल लेकर आए हैं। सवाल यहाँ पर देखिए, बोला गया है फोर का पावर एक्स प्लस में सिक्स का पावर एक्स बराबर में होता है नाइन का पावर एक्स। तो आपसे पूछा गया है कि भाई x का वैल्यू क्या होगा। देखिए यहाँ पर x जो है सब पावर में दिया गया है, तो बस वही आपको वैल्यू फाइंड करना है ताकि ये इक्वेशन जो है सेटिस्फाइड हो जाए। देखिए भाई ऐसे सवाल जो है I T JEE में भी पूछे जाते हैं, सोच लीजिए, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व करते हैं, ज़्यादा टाइम पास नहीं करते हैं, थोड़ा बनाने के लिए सीख लीजिए, देख लीजिए कि ऐसे सवाल अगर रहते हैं तो किस तरह से बनाया जाता है। यहाँ पर पार्टीशन लाइन खींच दी है क्योंकि थोड़ा सा लेंदी होने वाला है, ज़्यादा लेंदी नहीं होगा लेकिन फिर भी होगा। चलिए यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, बोला गया है फोर का पावर एक्स प्लस में सिक्स का पावर एक्स बराबर में होता है नाइन का पावर एक्स। देखिए इसके बाद आपको करना क्या है, फोर का पावर एक्स है तो हम इससे क्या करेंगे, इसको डिवाइड करेंगे तो जाएगा फोर का पावर एक्स डिवाइडेड बाय क्या करेंगे, यहाँ फोर का पावर एक्स से डिवाइड कर देंगे। देखिए समीकरण के दोनों तरफ करना है, समीकरण के दोनों तरफ हम किसी एक संख्या से डिवाइड कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। गुना भी कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं, घटा सकते हैं, लेकिन दोनों तरफ करना पड़ेगा और संख्या सेम होनी चाहिए, ठीक है। तो फोर के पावर एक्स से हम क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं इस समीकरण के दोनों तरफ, ठीक है। तो इसके साथ डिवाइड कर दिए, फिर यहाँ प्लस है तो प्लस सिक्स का पावर एक्स था तो यहाँ पर भी फोर का पावर एक्स डिवाइड होगा, है कि नहीं। दोनों तरफ करने का मतलब सबके साथ होगा। बराबर में देखिए यहाँ नाइन का पावर एक्स पहले से था, इधर भी क्या हो जाएगा फोर का पावर एक्स। अब ऐसा करने पर क्या हुआ, यहाँ पर देख सकते हैं कि फोर एक्स फोर एक्स कट गया, है कि नहीं। अब उसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आ गया देखिए कटा एक एक बार में, ठीक है। तो यहाँ एक आ गया, ऐसा नहीं यहाँ कट गया तो ये जीरो आ गया। कई बार जो है कई लोग गलतियां कर बैठते हैं, इसको जीरो मान लेते हैं और फिर इधर सॉल्व करना प्रारंभ करते हैं, गलत, ठीक है, वैसा नहीं करना है। यहाँ वन बचा है, प्लस में क्या हो जाएगा सिक्स बाई फोर। देखिए भाई यहाँ भी सिक्स का पावर एक्स है और यहाँ भी फोर का पावर एक्स है, ठीक है, दोनों पावर जो है सेम है, तो इसका हम होल का पावर एक्स भी लिख सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। बराबर में देखिए यहाँ पर भी वही हाल है, नाइन का पावर एक्स फोर का पावर एक्स, तो इसको हम नाइन बाई फोर का होल पावर एक्स लिख देंगे, क्लियर। चलिए यहाँ वन प्लस में, अब इसको यहाँ पर काट दीजिए, क्या कीजिए काट दीजिए, दो दूना चार, दो तिया छः, ओके। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्या होगा, तीन बटा दो बचा तो तीन बटा दो और इसका होल का पावर एक्स हो जाएगा, बराबर में क्या होगा, देखिए यहाँ नाइन बाई फोर है, अभी देख रहे हैं यहाँ पे थ्री बाई टू है, इस चीज़ को हम थ्री बाई टू में, इस चीज़ को थ्री बाई टू के रूप में हम परिवर्तित कर सकते हैं। कैसे, हम जान रहे हैं कि भाई ये जो नौ है वो थ्री का स्क्वायर है, तो हम नाइन को क्या करेंगे, थ्री का स्क्वायर लिखेंगे डिवाइडेड बाय, अब फोर को लिखेंगे टू का स्क्वायर। तो देख सकते हैं यहाँ भी थ्री बाय टू और यहाँ भी थ्री बाय टू, ठीक है। पावर में अगर एक्स है तो एक्स लिख दिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, वन प्लस में हो जाएगा थ्री बाय टू, इसका पावर एक्स बराबर में हो जाएगा, आप देख सकते हैं तीन का पावर दो है और यहाँ भी दो का पावर दो है, पावर सेम है तो क्या हो जाएगा तीन बटा दो का पावर दो हो जाएगा। और इसका भी होल पावर एक्स था, इसका भी होल पावर क्या चीज था, एक्स था, तो पावर हमें हम एक्स लिख देंगे, कोई बड़ी बात नहीं। चलिए अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, वन प्लस में हो जाएगा थ्री बाय टू का पावर x बराबर में हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं अगर पावर का भी पावर रहे तो आपस में वो दोनों पावर गुना में हो जाते हैं। तो यहाँ क्या हो जाएगा थ्री बाय टू और दो को गुना एक्स करेंगे तो टू एक्स, यानी पावर में क्या चीज हो गया टू एक्स हो गया। चलिए अब यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ भी देख सकते हैं थ्री बाय टू पावर में एक्स और यहाँ देख सकते हैं थ्री बाय टू पावर में टू एक्स है। तो यहाँ पर हम एक चीज मानते हैं, क्या मानेंगे, क्या बोला गया है यहाँ पर, यहाँ पर हम three by two, three by two और पावर में क्या है एक्स, इसको हम सिंपली you मान लेंगे। क्या मान लेंगे, यू मान लेंगे, ठीक है। इस चीज को क्या किए हम यू मान लिए। अब ऐसा मानने पर क्या रिजल्ट मिलेगा उसको थोड़ा सा आगे देख लीजिए। देखिए अगर इसको यू माने हैं तो इसके जगह पर हम यू लिख सकते हैं, तो हो जाएगा वन, क्या हो जाएगा वन प्लस में हो जाएगा यू, इसके जगह पर क्या कर दिए यू लिख दिए। यहाँ पर क्या है थ्री बाय टू और पावर में टू एक्स है, लेकिन हम पावर में एक्स को ही यू माने थे, तो कुल मिलाकर के यहाँ पर u का स्क्वायर लिख सकते हैं कि नहीं। अरे भाई ये सिंपल सी बात है, थ्री बाय टू को आप थ्री बाय टू पावर में जो टू एक्स है इसको हम पावर में एक्स कर देंगे और इसका होल पावर दो नहीं लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। इस जगह पर यू लिख दिए, अब यहाँ जो स्क्वायर है वही स्क्वायर लगा दिए, है कि नहीं, मतलब लिख सकते हैं यू के स्क्वायर के फॉर्म में। चलिए अब यहाँ पर क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर देखिए हो जाएगा you square. अब ये जो है या तो फिर आप उधर ही ले चलिए ताकि आपको समझ में जल्दी आ जाए, ठीक है। यहाँ पर क्या हो जाएगा, इधर जीरो बचेगा, बराबर में हो जाएगा यू स्क्वायर. कॉल आ रहा है बहुत जोर, शायद आपको डिस्टर्ब हो, इसको बंद कर लेते हैं। चलिए तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इधर जीरो बचा, बाकी बात सबको उठा करके उधर लेंगे। यदि इधर प्लस यू था तो इधर माइनस यू बचा, इधर प्लस वन है तो इधर माइनस वन बचा। क्लियर। उसके बाद आप चाहिएगा तो इस चीज़ को इधर लिख, लिख दीजिए ताकि देखने में थोड़ा अच्छा लगे, है कि नहीं। चलिए तो हो जाएगा यू स्क्वायर माइनस में यू माइनस में वन is equal to zero. अब यहाँ पर यू का वैल्यू आप फाइंड आउट करने का प्रयास कीजिए। आप देख सकते हैं कि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, द्विघात समीकरण है। तो द्विघात समीकरण को फाइंड आउट करने का हमारे पास एक इक्वेशन है, ठीक है, एक समझिए एक तरह से समीकरण है, उसको हम यहाँ पर लिखते हैं एक फॉर्मूला को, ठीक है। क्या चीज होता है यहाँ पर u बराबर में हो जाएगा minus b plus minus root under b square minus में four a c divided by two a, ये फार्मूला है। क्लियर दोस्तों। अब यहाँ पर देखिए u का मान कैसे निकलेगा, यहाँ पर x भी हो सकता है, अगर यहाँ पर वेरिएबल x रहेगा तो यहाँ x लिखना है, y रहेगा तो y लिखना है, ठीक है। हम u का वैल्यू फाइंड आउट कर रहे हैं इसीलिए u के फॉर्म में लिख दिए हैं। क्लियर, कोई दिक्कत। चलिए अब यहाँ पर b a c ये कौन कौन है, देखिए इसका जो कोएफिशिएंट होगा वो a कहलाएगा, इसका कोएफिशिएंट b कहलाएगा और इस ये जो है अपने आप में c कहलाएगा। सिंपल सी फंडा है। चलिए द्विघात समीकरण के ऊपर भी अगर आप वीडियो बनाने के लिए आप कहेंगे डिस्क्रिप्शन मतलब कि कमेंट कर दीजिएगा, हम बना देंगे एकदम बारीकी के साथ। चलिए तो यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर u का कोएफिशिएंट कितना है, माइनस वन है, क्योंकि यहाँ पर माइनस u है तो यहाँ माइनस वन है और यहाँ पर माइनस भी पहले से है, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, मतलब कि वन बचेगा, ठीक है। फिर यहाँ पर plus minus root under b square, b की जगह पर क्या है दोस्तों, इसका u का कोएफिशिएंट क्या है, गुणांक क्या है, माइनस वन है, तो हो जाएगा यहाँ पर माइनस वन का स्क्वायर, फिर माइनस में फोर ए सी, तो यहाँ फोर ए की जगह पर कितना है दोस्तों, मतलब इसका कोएफिशिएंट, इसका गुणांक कितना है, एक है, तो यहाँ एक हो जाएगा, गुना में सी, सी कितना है दोस्तों, माइनस वन है, तो यहाँ पर माइनस वन हो जाएगा। क्लियर। डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा यहाँ पर टू ए, ए की जगह पर यहाँ वन है तो वन। क्लियर। चलिए हम इसको चाहते एकदम शॉर्ट में भी बना सकते थे, लेकिन कई लोग ऐसे हैं जिनको समझ में नहीं आता होगा, तो इसलिए हम थोड़ा सा मतलब ब्रीफ में ही चल रहे हैं। चलिए तो यहाँ हो जाएगा one plus minus root under हो जाएगा क्या दोस्तों, माइनस वन का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा वन। अब देखिए यहाँ माइनस फोर है और यहाँ माइनस वन है, माइनस फोर को गुना माइनस वन से करेंगे तो आ, क्या होगा, प्लस फोर होगा, प्लस फोर को गुना वन से करेंगे मतलब कुल मिलाकर के यहाँ पर प्लस फोर आ जाएगा। डिवाइडेड बाय क्या होगा दोस्तों, दो एकम दो। क्लियर। चलिए अब इसके बाद में अगर इसी के आगे हम जस्ट बढ़ते हैं तो यहाँ पर हो जाएगा वन, उसके बाद में यहाँ पर आपको प्लस लेना है और रूट अंडर क्या हो जाएगा, वन प्लस फोर हो जाएगा यहाँ पर फाइव, डिवाइडेड बाय क्या आ गया टू। तो ये किसका मान आ गया भाई, ये u का मान आया। किसका मान आया, u का मान आया, one plus root five divided by two. अब आप कहेंगे कि सर यहाँ पर प्लस माइनस फार्मूला में था तो आप यहाँ माइनस क्यों नहीं लिए भाई, माइनस हम नहीं लेंगे, इसलिए नहीं लेंगे क्योंकि जैसे हम यहाँ अगर माइनस लेते हैं तो वन में से इस चीज को घटाना पड़ेगा, तो पूरा रिजल्टेंट जो है माइनस में आएगा। क्या आएगा, पूरा रिजल्टेंट माइनस में आएगा। जबकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भाई ये x का मान जो है प्लस में ही आने वाला है, क्योंकि यहाँ पर सब पॉजिटिव नंबर्स हैं, है कि नहीं। या फिर यहाँ थ्री बाय टू का पावर x बराबर में जो यू माने हैं, ये भी क्या एक तरह से पॉजिटिव, यहाँ पर नेगेटिव आपको दिख रहा है, नहीं दिख रहा है। क्लियर। चलिए तो इसलिए आपको प्लस वाला ही लेना है। चलिए अब इसके बाद क्या करेंगे दोस्तों, इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस चीज को जो माने हैं आप थ्री बाय टू का power x is equal to u, अब यहाँ पर डायरेक्टली अगर u का वैल्यू रखेंगे फिर भी पावर में x रहेगा, तो इस पावर, पावर में जो x है उसको नीचे लाने के लिए ताकि x का वैल्यू पता चल सके, हम लॉग का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं, लॉग का। तो दोनों तरफ हम इसमें क्या करेंगे, लॉग लगा देंगे। क्या करेंगे, लॉग लगा देंगे। जैसे ही लॉग लगाएंगे तो हो जाएगा लॉग, अब यहाँ पर क्या है थ्री बाय टू और पावर में क्या है भाई, x है, ठीक है, बराबर में इधर भी लॉग लगाएंगे। लॉग अगर लगाना चाहेंगे दोनों तरफ तो दोनों तरफ आसानी से लगा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कि log थ्री बाय टू इसका होल में पावर x है, तो इस x को ये गुना में भी हम ला सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ये प्रॉपर्टी है लॉग का। अगर लॉग पर भी वीडियो बनाने के लिए कहेंगे, हालांकि लॉग पर वीडियो हम बना देंगे जल्द ही, ताकि आपको ये चीजें समझ में आवे। चलिए ये x जो है इधर आ जाएगा, तो x क्या हो जाएगा यहाँ पर log, फिर यहाँ बचेगा थ्री बाय टू बराबर में क्या चीज हो जाएगा log U. Clear. चलिए दोस्तों, अब देखिए यहाँ पर x का वैल्यू अब इजीली फाइंड आउट किया जा सकता है। x यहाँ देखिए नीचे आ गया, अब x बराबर में क्या चीज हो जाएगा, इधर देखिए यहाँ पर log u divided by क्या हो जाएगा, log थ्री बाय टू। क्या हो जाएगा, log, यहाँ पर अगर भाई x के साथ ये वाला चीज गुना में है तो इधर लाएंगे डिवाइड में होगा ना, तो थ्री बाय टू हो गया। चलिए अब u का मान हम, हम फाइंड आउट किए थे, इतना आया था, क्या आया था, log हो जाएगा, u के जगह पर हम लिख सकते हैं one plus root five divided by two, और इधर डिवाइडेड में क्या चीज हो जाएगा, log थ्री बाय टू। ये चीज आया भाई, ये किसका मान आ रहा है, देखिए ये x का मान आ रहा है। अब इस चीज को जब आप सॉल्व करेंगे, लॉग टेबल देखेंगे, लॉग इतना का वैल्यू, लॉग इतना का वैल्यू देखेंगे, तो भाई ये आ जाता है, ये आ जाता है 1.187, इसी के अप्रोक्स आता है, एकदम बराबर नहीं कर सकते हैं लेकिन एकदम इसी के नजदीक लगभग में आता है x का वैल्यू। तो देखिए दोस्तों किस तरह से हम लोग x का वैल्यू फाइंड आउट किए, किस तरह से निकालें, लॉग का भी प्रयोग किए। अगर लॉग के विषय में नहीं जानते होंगे तो कमेंट जरूर कीजिएगा, हम उस पर वीडियो बना देंगे एकदम बारीकी के साथ। तो देखिए अगर x के जगह पर अगर रहेगा 1.187 तो फिर ये जो इक्वेशन है बैलेंस्ड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बैलेंस हो जाएगा। इस चीज को आप चेक भी कर सकते हैं। तो चलिए मुझे उम्मीद है यहाँ पर x का वैल्यू तो निकाल ही दिए, समझ ही गए होंगे सारा चीज, है कि नहीं। अगर स्क्रीनशॉट लेना है तो ले सकते हैं, थोड़ा सा हम सैड हो जाते हैं। चलिए दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही, अब मिलेंगे अगला वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।